वाट्स अब गाइस तो कैसे हो आप सब सबसे पहले में आप सभी का हमारे नए यूट्यूब चैनल कंपिटर साइस में स्वागत करता हूँ इस सी लेंग्वज के सीरीज में हमने अब तक सी प्रोग्रामिंग के बहुत सारे टॉपिक्स कवर कर लिए जिसमें से सी टोकन्स हम अमने देख लेए जैसे विरिवल कॉंस्टेंट और बहुत सारे अमने टोकन्स देख लेक लिए तो आज हमारा शीटुक्स का नए टॉपिक है फ्रेंड्स आगे का टोकन हंमारा यह और ऊपरेटर्स जो बहुत ही इंट्रेस्टिंग और इंपोर्टन टॉपिक है सी लेंग यूज होता है, operator is a sign or symbol which represents operation, तो operators friends होते हैं, एक तो sign होते हैं, या symbol होते, जो की यूज करके हमें programming करने पड़ दिये, तो C is a vary between operator, तो C में बहुत सारे operators हमें दिये गए हैं, and expression is a combination of variable, costed, values and operator, operators, मानो friends, तो कहा हमें यूज किये जाते हैं, operators programming, अगर हमें कोई addition करने ही हो, तो plus का जो sign हो एक operator से, subtraction करने ही हो, तो minus का sign operator ही, asterisk multiplication करना हो, तो asterisk use करेंगे, वो एक operator हो गया, backslash जो division के लिए उसके होता है, वो एक operator हो गया, तो इसे बहुत सारे operators हमें देखने हैं, यह तो arithmetic operator होगे, मैंने आपको बताया हूँ, इसे बहुत सारे logical assignment, bitwise operator, बहुत सारे बहुत ही interesting topic है friends, तो ओई आज हम operators में देखेंगे कि, किस किस टाइप के operators होते हैं, और वो कहा कहा है उसके जाते, बेसिकलिए operator बहुत सारे होने के वज़े से, मैं इस operators के part का वीडियो, दो part में बाढ़ दूँगा friends, तो यह हमारा first part, next part में हम आगे के operators देखेंगे, तो operators जो होते friends, वो unary, binary और ternary होती, unary मितलब क्या, कि unary का मतलब होता है, eat operators on one operator, मतलब एक ही variable हो, या constant उस पर जो, एक ही होता है, तो उस पर जो यूज होगा, हमारा operator, वो unary operator, जहाँ पर दो operants होगे, उदर बाहे लगा operant यूज होगा, जहाँ पर तीन होगे, वो हाँ टर्नरी होगा, इसी तार हमारा unary, binary, टर्नरी यूज होंगे friends, operators can be classified according to nature of operation, according to the perform, जो नेचर होगा, उस उपरेंट का उन पर उनके बेसिक बेसिस पर operator के बहुत सरे टाइप पड़ते हैं, तो आज हम बेसिकले टू उस टाइप देखे लिए जो एक है अरित्मेटिक operator और दूसरा है relational operator, तो operators का मतलब आपको समझे आ ही होगा, कि क्या होती है, operator बेसिकली जो हमें operation perform करना होता है उसके लिए जो symbol और sign यूज किया जाता है उसको उपरेंटर कहा जाता है, देखते हैं हमारा पहला topic arithmetic operator, नाम से पता जलता है फ्रेंट्स क्या होगा arithmetic operator, arithmetic operations are binary operator which operates on two operand, तो arithmetic operation में जो हमें arithmetic करना पड़ता है mathematics के लिए जैसे addition होगा, subtraction, division or multiplication, तो यह जो arithmetic operations ही इसके लिए जो operator यूज होंगे उसको arithmetic operators कहा जाता है, तो arithmetic operation आपको तो पता ही addition करना हो, मतलब दो constant आएंगे, दो number आएंगे इसके लिए एक simple है आप मुझे comments में जरूर बताना कि इसके लिए कौन सा operator यूज होगा, तो arithmetic के लिए binary operator यूज हो तो इसके लिए उसके लिए एडिशन, subtraction और operator यूज होगा, के लिए होगा हाइपन आस्ट्र रिट्रिक्लिकेशन के लिए ौर्वड स्लेश होगा डिविजेन के लिए और मॉडिलुस्कों और के लिए और मैंटरियं के लिए आरिट्मेटिक ऑपरेटर वर्क य्मीरी और यूham अ कर सकते हैं उसके बाद हमारा next operator है friends relational operator यह भी काफी interesting operator friends तो देखते हैं relational operator क्या होते हैं तो first point relational operator is used to compare expression मतलब जहाँ पर भी हमें किसी expression को compare करना हो तो वहाँ पर relational operator यूज़ होंगे an expression is a combination of variable constant and value the result of relational operator are true or false तो relational operator होता है उसका जो answer होता है फ्रेंट्स वह एक तो true आता है या false में आता है तो वही पर हम relational operator यूज़ करेंगे मतलब अगर simple language में बताए जाए फ्रेंट्स तो अगर आपको दो तीन नंबर दे जाए तीन path 357 इसे नंबर दे जाए आपको बोला जाए इन में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है तो इसके लिए हम रिलेशनल operator यूज़ करेंगे मतलब less than greater than को यूज़ करके हम पता लगाएंगी कि इस में से सब्सके बढ़ा काउन सा है यह सब्सके छोटा काउन सा है friends तो यह हमार रिलेशनल operator उसमें आजाते है friends less than greater than less than equal to greater than equal to equal to or not equal to not equal to लिखे जाते है friends exclamation mark और equal to give उसके बाद ही होगा हमार रिलेशनल operator the student आपको पसंद आगाया होगा relational operator next है हमारा logical operator the logical operator are used to combine two or more तो जहां पर two or more expression combine हो जाते ही वहां पर logical operator यूज किया जाता है the result of logical operator is true or false relational operator की तरह ही इसका भी result एक तो true होगा या false होगा friends if you want to compare more than one condition then we need use of logical operator कही कही पर हमें इसा लगता है कि logical operator और relational operator एक ही है तो कौन सा वहाँ पर यूज किया जाए तो friends basically यहाँ रखो कि जहां पर दो से ज्यादा operators आएंगे वहाँ पर हम logical operator यूज कर देंगे logical operator में and logical और binary operator यूज किया जाता है logical and और और binary के लिए उसका किया जाता है तो यूनरी के लिए not यूनरी operator है वह यूज किया जाता है तो उसका एक ट्रूट टेबल भी एफरेंट्स वह भी मैं आपको वीडियो में दिखा देता हूँ तो यह थे हमारे logical operators logical operator की simple में इतना ही याद रखो कि logical जो भी expression होते हैं इस प्रांसर ट्रू और फॉल्स में आ जाता है जैसे के एंड हो गया और होगा नॉट होगा यह mathematics में आपने पड़ा ही होगा तो ही यह logical operator तो आज हमने आरिफ्मेटिक ऑपरेटर रिलेशनल ऑपरेटर और लॉजिकल ऑपरेटर तीन ऑपरेटर देख लेंगे तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंट्स नेक्स्ट वीडियो